हेलो फ्रेंड वेलकुनों मैं यूट्यूब क्यानल तिंक टेक्निकली रहा आज किस वीडिया हम डिस्कस करेंगे कि हम Olympiad 2019 का Slay Bus कैसे डाउनलोड करेंगे तो उसके लिए चलिए शूर करते हैं तो उसके लिए यहाँ अपने आप फॉन में यहाँ अपने लैपटाप डेक्स्टॉप में या अपने सिस्टम में ब्राउजर ओपन कर लीजिए ब्राउजर में गूगल ओपन कर लीजिए गूगल ओ यह हाइलाइट्स में यह सेकेंड नंबर पर आ रहा है आई सीटी ओलंपियर गूरूप वन एंड टू स्लेबस 2019 इस पर क्लिक कर दीजिए आफ्टर क्लिकिंग ओन डिस वा नेक्स पेज ओपन हो रहा है इस पर देखिया आ रहा है डाउनलोड एलेटिड डुकमेंट इसमें यहां पर देखिए PDF फाइल आई तो सका मैं यहां से डाउनलोड कर लेता हूं आफ्टर डाउनलोड इस को मि ओपन कड़ते है यहां पर देखिए उसका मैं ओपन करके आपको बता रहा हूं कि जो उसमें सलेव इफि Fehler है वह फिलाल यहां जो ग्रूप1 है क्लासस मेंyr कि यहां जो डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स है और उनके बीच में यह जो कोशन्स वेर आएंगे कैसे आएंगे थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा सबसे पहले जो हमारा हेडिंग एडवानी वेब ब्राउजर एंड नेट्वर्किंग इसमें दिखे सबसे पहले आ आजाएगा FTP, TCPIP यह प्रोटोकोल्स आजाएंगे इसमें इसको आप इसकी फूल फॉर्म स्वेर आजाएंगी ट्रांस्मिशन मीडिया में आजाएगा गाइड अंगाइड मीडिया इसमें डिफरेंट वायर्स हो सकते हैं को एक्जिल केबल्स फाइब और्टिकल फाइबर इसमें एडिफरेंट जो ट्रांस्मिशन मीडिया इसमें आएगा गाइड हो उसके बाद न्येट वायर्किंग डिवासेसमें आ जाएगा इसमें लंड वैन आ जाएगा जो इफरेंट पॉलोजीज़ भी इसमें आ सकती हैं और हिस्टि ओ इसमें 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 अग्याई लिए में कोशन आ जाताए Eagle Gmail की फूल फॉम ही वैरे तैने इंट्राग्राम आजक यह का आजकend चलगा यह this काफे ज़दा कोशन जाए पूछे हो सकते हैं वाइरश- so वारेश के पूछ सकते हैं कौन कौन से हो सकते हैं तन उसके बाद anti-virus program कौन कौन से होते हैं कहां से download कर सकते हैं और जो best anti-virus क्या क्या है cyber world में different definitions पूछे जाती है hacking वेरा पूछा जा सकता hackers authentication firewalls ऐसा पूछा जा सकते कोशन्स वह रहा, तो इनको आप प्रिपेर कर लिजी का, कोई भी कोशन्स के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेंट करके पूछ सकते हैं, और हमारे चैनल में वीडियो भी हैं, कुछ जो आपके लिए important होगी, playlist में चले जाएंगे, वहाँ पर important question answers हैं, वहाँ पर आपको काफी जादा इन questions के answer मिल जाएंगे, e-commerce में में लिए आजाती हैं, आपकी online shopping, जैसे Amazon, Flipkart, और भी काफी जादा websites हैं, जिसके help से आप वहाँ जा सकते हैं, और उसमें questions पूछे जाते हैं, कि आजकल कौन सी सबसे, जो टापर website, कौन से, एटवानिस, Amazon, टरस्टेड है, Flipkart, भी टरस्टेड और भी काफी जादा हैं, तो फिलाल में दो की ही बात करता हूँ, search engines होगे, Alta Vista, नर उसके बाद Bing, Google Chrome, ये search engines के बारे पूछा जा सकता है, इनका काम क्या होता है, ये पूछा जा सकता है, Google का particular search engine या particular software ऐसे पूछे जा सकते हैं, कि search engine कौन सी company का search engine होता है, और search engine से हम क्या क्या कर सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ सर्च कर सकते हैं, ये सारा पूछा जा सकते हैं, next जो हमारा topic है, डाट वानी is HTML and gaming, different attributes के बारे में पूछा जा सकता है URL के बारे में पूछा जा सकता है full form भी पिछली बार आई थी URL की uniform resource locator का काम क्या होता है जैसे www.google.com इसको हम बोलेंगे URL इसके regarding domain, subdomain क्या होती है .in.au.org इनकी full forms क्या होती है then links और hyperlinks क्या होते है इनकी definition पूछे जा सकती है और link कैसे लगाते हैं इनका question पूछा जा सकता है और यह सारा paper आपका objective type में आएगा एक question होगा और इसके four options होगा इनमेंसे आप एक option को select करेंगे जो की true होगा tables में पूछा जा सकता है कि table कैसे create कर सकते है cell padding, cell spacing, tr tag पूछा जा सकता है ts tag के बारे में पूछा जा सकता है यह होते क्या एक table create करके बताएंगे उसमें show कर सकता है कि table यह कैसे बना कौन से particular tag से बना tables में list नहीं कितने type की होती है वो पूछा जा सकता है order, unorder order के लिए कौन सा tag यूज करते है और वेरियस गेम्स और लेटर लेवल्स पूछे जा सकते हैं जिसमें में HTML यूज़ कर सकते हैं या और भी गेम्स वेरा जिसे आजकल PUBG वारा काफी चल रही है जैसे और भी काफी टेंपर टरन इन गेम्स के वारा ही पूछा जा सकता है सो उसकी भी थोड़ी टेल रखिए जायर टेल में मत करिएगा बस एक आइडिया से रखिए आपको पता अजकल गेम्स कौन सी नेट पर जाईए प्ले स्टोर में जाईए वाहां पर सभी आपको गेम्स मिल जाएगी लेवल्स वेरा कौन से आपको पता है केंडी करश वेरा गेम्स आपने काफी खेली होगी तो बस वो ही पुछे जाएंगे इसमें से नॉर्मल कोशन्स बट फिलाल यह जो उपर मैंने आपको बता है इनको जादा प्रप्यर करिएगा बिकॉस गेम्स वेरा में टाइम वेस्ट करेंगे विमारी टांजिस्टर कौन कौन सी इन्जोनेशन में आये थे कंपोनेंटूंस ऑफ सी पी यू कौन से होते कि सिस्टम यूनिट क्या वता है मााक्रोप्रसेणर कौन कौन से उत्य होतय है चिप सवयरा कौन सी होती है जैसे ब्यास की फिलफॉर ईसमेस की CMOS की full form होगी RAM ROM की full form होगी कौन सी volatile memory या non-volatile memory ऐसे questions पूछे जा सकते हैं booting process क्या होती है cold booting, warm booting पूछा जा सकता है यह भी आप कर सकते है peripheral devices में input output devices को पूछा जा सकता है peripheral devices क्या होते है जैसे scanner input device है output device है, CPU क्या है storage device है, processing device है pen drive क्या है, pen drive को और क्या बोल सकते है flash memory बोलते है types of storage, इसमें आ जाएगा cd, dvd, flash drive, pen drive then blu-ray disk where आ जाएगा units of memory या properly करिएगा पिछली बारी में से दो-तिन questions आए थे then इसमें nibble आएगा एक question maximum आता है, one byte equal to 8 bits, इसको properly करिएगा nibble, bit byte kb, gb, mb, petabyte then zotabyte, brunobyte तो सबसे topper होते हैं, उसके बारे में inventions and abbreviations जैसे मैंने आपको topper बताया था, कि computer का father कौन है, उसके बाद www की full form क्या है, उसके बाद full form स्वेरा पूछा जा सकता है CPU, MU, ALU की full form, operating system के बारे में पूछा जा सकता है, operating system क्या है then, operating system की definition पूछी जा सकते है, later operating system कौन सा है, जैसे कि windows 10, यह कब launch होई थी, windows 7 कब launch होई थी, फिलाल यह दोनों question पिछली बारा आ जोके हैं, कि windows 7 और windows 10 कब launch होई थी, printers के बारे पूछा जा सकता है, कि printers कितने तरह के होते हैं, impact और non-impact, जो हम normally printer use करते हैं, working के लिए printing के लिए, वो कौन सा होता है, that one is laser printer, banking में कौन से printer use करते हैं, dotmatrix printer, laser printer कौन से होते हैं, impact printer, यह भी questions पूछे जा सकते हैं, कोई भी question हो, इसके regarding आप comment box में करके पूछ सकते हैं, next input और output devices के बारे पूछ सकते हैं, कि जैसे कोई question में दे दिया, कि mouse is a dash device, तो उसमें यह options देगा, जहां output में पूछ सकते हैं, कि LCD, LED, monitor, यह कौन से device हैं, यह पूछा जा सकते हैं, उसके recording, आपकी जिबुक को होती हैं, जैसे class 8, उसके recording topic है, जिंप के tools, उसका interface, file extension पूछा जा सकता है, shortcut की पूछी जा सकती है, commands और filters पूछे जा सकते हैं, जैसे blur एक filter हम use करते हैं, different commands, उसके recording logo, जो chapter है, class 4th में, उसका regarding भी पूछा जा सकता है, logo screen कैसी होती है, उसके parts दिये जा सकते हैं, उसमें, वो बोल सकते हैं, इस part को ये बोलते हैं, true है, false है, ऐसे भी दिया जा सकता है, logo की commands, pen up, pen down, ये सारी commands पूछी जा सकती हैं, CLS, so many commands हैं, और primitives और उसके procedures पूछे जा सकते हैं, open office काफी अच्छा topic है, इसमें license software, property software, ये फिलाल, class 4th का topic है, otherwise class 6 में भी है, और 7 में भी हाई है, open office or software क्या हता है, writer क्या है, फाइल कैसे create करेंगे, save कैसे करेंगे, shortcut keys पूछी जा सकती है, control and say new, control P से print, control S से save, और control O से open, formatting कैसे देंगे, printing जैसे मैं आपको बताया, कैसे करेंगे, control P से printing के कौन कौन से options होते हैं, जैसे की portrait या landscape mail merge क्या आता है, shortcut keys, various toolbars कौन कौन से होते हैं, उसके बाद इस spreadsheet में चलेगे, formula क्या आता है, address क्या आता है, cell क्या होता है, उसके guarding कितने, rows कितने columns हो सकते हैं, अगर हमने automatic formula लगाना है, किस से लगाएंगे, submission से, जिसके लिए आपका एक formula बार में submission option होगा, वहाँ से लगा सकते हैं, cells को format कैसे करेंगे, और different tools के बारे में पूछा जा सकते हैं, कि ये बार ऐसे पूछा जा सकते हैं, कि toolbar का एक वहाँ पर photo display कर दे जाएगा, और वहाँ पे पुछेगा, ये कौन सी toolbar है, ऐसे ही powerpoint ही, हम press के question पूछे जाएंगे, duplicate slide कैसे लेंगे, image कैसे add करेंगे, powerpoint shows कैसे करेंगे, shortcut key, duplicate key क्या होते हैं, जैसी control D, ये भी पिछली बार question आया था, अगर आपने new slide लेनी है, किस से लेंगे, control M से, याद रखिए, control N से नहीं file आती है, और अगने में अगर हमने नहीं slide लेनी है, PPTP अंदर, तो उसके लिए control हम यूज करेंगे different toolbars, और printing option, और saving, opening file कैसे करेंगे, close कैसे करेंगे, presentation को इसकी shortcut key पूछे जा सकती है text paint में, different brushes के बारे में उसकी file extension के बारे में कितने brushes होते है, open save कैसे करेंगे create कैसे करेंगे, printing को और different images कैसे open करेंगे हम paint में, तो फिलाल open इसमें use करते हैं, ऐसे ही, next जो हमारा यहां question आ गया data one is scratch के related topic है जो हमारा class 7th में है, text paint फिलाल हमारा class 4th में है तो text paint के different tools sprite क्या होता है, scratch window के tools पूछे जा सकते हैं, blocks क्या होता है, shapes वेरा, screen के layout, फिलाल 3 होती है वो आप define कर सकते है sound कहां से देंगे, वो आपको options याद होने चाहिए, costumes कहां से लेंगे background कैसे देंगे, file format यह आपको आने चाहिए, कौन-कौन साथ support करता है, scratch software फिलाल जी जो मैंने आपको topic बताया है इनमें सो 2-3 तो questions पकाएंगे extensions के बारे में, इन सभी software की extension कर दीजेगा फिलाल यह तो था group 1 के बारे में तो फिलाल group 2 के लिए मैं next video create करूँगा नई तो video काफी लंबी हो जागी यह जो मैंने आपको पूरे यहां पर एक आपको idea दिया है कि आप ऐसे इसमें questions आ सकते हैं, इसके regarding कोई भी आपकी क्यूरियो, comment box हमें क्यूंट कर सकते हैं, और starting में मैंने आपको बताया था कि हमारे channel की playlist है, important question answers वहाँ पर आप चले जाएंगे, वहाँ से भी आपको यह सारे कोशन के आंसर मिल जाएंगे विजाल उसका link का जो वहाँ वीडियो के description में दे दूँगा वीडियो का, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं playlist का, तो friends यह सारे read करके देखिए, अगर इनके regarding कोई भी आपका कोशन जा कियोरी हो वो आप क्वेंट वोक्स हमें क्वेंट करके हमें बता सकते हैं, और साथ के साथ यह वीडियो अपने फ्रेंक के साथ भी शेयर करिये so that वो उनको भी एक आइडिया हो जा कि कैसे कोशन सा जाएंगे, ICT कोई भी प्रॉलम फेस करते हैं, तो हमें बता सकते हैं कमेंट वोस में, so thank you friends for watching our video